Hello everyone, welcome to VS study. VS study में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे STATIC GK का सेट फाइव के बारे में। तो चलिए ज़्यादा विलंब न करते हुए शुरू करते हैं। अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति थे जॉर्ज वाशिंगटन और इन्हीं के नाम पर अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी रखा गया है। अमेरिका के, अमेरिका जो है अपना स्थापना दिवस मनाता है चार जुलाई को। और वर्तमान में अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है? वो है जो बाइडन और उपराष्ट्रपति है कमला हैरिस। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? एक्सरे का आविष्कार किया था विल्हेम रोएंटजन ने और ये जर्मनी के थे। और सबसे पहले फिजिक्स में नोबेल प्राइज इन्हीं को मिला था उन्नीस सौ एक ईस्वी में। उन्नीस सौ एक ईस्वी में सबसे पहले नोबेल प्राइज मिला था फिजिक्स के क्षेत्र में विल्हेल्म रोएंटजन को। श्रीलंका की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? श्रीलंका की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी श्री माओ बंडारनायके, यानी ये विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी उस वक्त जब ये श्रीलंका की प्रधानमंत्री बनी थी, तो समझो कि ये विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी। और इसकी बेटी चंद्रिका कुमारतुंगा ये श्रीलंका की राष्ट्रपति थी उन्नीस सौ चौरानवे से दो हज़ार पाँच तक, यानी ग्यारह साल श्रीलंका के राष्ट्रपति के रूप में काम की है इनकी बेटी चंद्रिका कुमारतुंगा। बाकी ऑप्शन की बात करें, जैसे बेनज़ीर भुट्टो की बात करें तो ये पाकिस्तान की पहली महिला प्रधानमंत्री थी और साथ ही साथ किसी भी मुस्लिम देश की पहली महिला प्रधानमंत्री थी, यानी मुस्लिम देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बेनज़ीर भुट्टो थी। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यूनेस्को का मुख्यालय है पेरिस में स्थित। पेरिस जो है ये फ्रांस की राजधानी है। अच्छा, यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है the United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. इसकी स्थापना हुई थी सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को। वर्तमान में जो फ्रांस के राष्ट्रपति हैं वो है इमैनुअल मैक्रोन। और दो हज़ार अठारह में football FIFA world cup France ही जीता था और उस वक्त उपविजेता रहा था क्रोएशिया। फीफा का हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में। निम्नलिखित में से सबसे पुराना वेद कौन सा है? सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद। ऋग्वेद में दस मंडलों, ऋग्वेद जो है इसको दस मंडलों में विभाजित किया गया है। पहला और दसवां मंडल जो है ये क्षेपक माना जाता है। ऋग्वेद में ही वैदिक युग के प्राचीनतम संस्कृत के बारे में भी चर्चा किया गया है। प्राचीनतम संस्कृत के बारे में ऋग्वेद में ही चर्चा किया गया है। किस सुल्तान ने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था? खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी के बचपन का नाम था अली गुरशाप्स। पर कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी जो थे वो खुद को खलीफा घोषित कर लिया था। खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार किया था अलाउद्दीन खिलजी ने, लेकिन खुद को खलीफा घोषित किया था कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने।
विश्व hindi दिवस कब मनाया जाता है? विश्व hindi दिवस मनाया जाता है हर साल 10 जनवरी को, पर राष्ट्रीय hindi दिवस होता है 14 सितंबर को। बाकी ऑप्शन की बात करें तो 12 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा दिवस। अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब होता है? अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस होता है 12 अगस्त को। 5 अक्टूबर को होता है विश्व शिक्षक दिवस, लेकिन राष्ट्रीय शिक्षक दिवस होता है 5 सितंबर को। क्रूगेर नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? क्रूगेर नेशनल पार्क स्थित है ये दक्षिण अफ्रीका में। दक्षिण अफ्रीका के लिम्पोपो और पुलमांग प्रांत में ये फैला है क्रूगेर नेशनल पार्क, जो विश्व का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। और ये कितने क्षेत्रफल में फैला है? उन्नीस हज़ार चार सौ पचासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में ये फैला है। अच्छा, भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है हेमिस नेशनल पार्क, जो लद्दाख में है। और सबसे छोटा नेशनल पार्क है साउथ बटन, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य देश नहीं है? ये सार्क का सदस्य नहीं है कौन सा? वो है सिंगापुर। सार्क में कौन कौन सा देश है? बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, मालदीव, पाकिस्तान, श्रीलंका और अफगानिस्तान। ये सब जो है सार्क का सदस्य देश है। अफगानिस्तान 2005 में सार्क का सदस्य बना था। सार्क का स्थापना हुआ था 1985 में और इसका हेडक्वार्टर है नेपाल की राजधानी काठमांडू में। विश्व की सबसे लंबी नहर कौन सी है? विश्व की सबसे लंबी नहर है grand canal. Grand canal. Kanha राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है मध्य प्रदेश में। और ये नेशनल पार्क जो है बारहसिंगा और टाइगर के लिए फेमस है। ये कौन कौन से जिले में फैला है मध्य प्रदेश के? मांडला और दूसरा है बालघाट, ये दो जिलों में फैला है कान्हा नेशनल पार्क। और मध्य प्रदेश में एक नेशनल पार्क है बांधवगढ़ नेशनल पार्क, ये इसमें जो है हॉट एयर बैलून सफारी शुरू किया गया है बांधव नेशनल बांधवगढ़ नेशनल पार्क में। विश्व एड्स दिवस हर साल कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है हर साल एक दिसंबर को। अच्छा, एड्स जो है कौन सा वायरस से फैलता है? ये फैलता है एचआईवी वायरस है, यानी ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस से। बाकी ऑप्शन की बात करें तो 4 दिसंबर को मनाया जाता है नेवी डे, 5 सितंबर को होता है नेशनल टीचर्स डे और 11 जुलाई को होता है विश्व जनसंख्या दिवस। विश्व जनसंख्या दिवस होता है 11 जुलाई को। भारतनाट्यम किस राज्य का यह प्रसिद्ध डांस है? भारतनाट्यम जो है ये तमिलनाडु का क्लासिकल डांस है, यानी शास्त्रीय नृत्य। अच्छा, केरल का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? केरल का शास्त्रीय नृत्य है मोहिनी अट्टम और कथकली। मोहिनी अट्टम जो है ये सिर्फ महिला करती है मोहिनी अट्टम को। आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है कुचिपुड़ी और असम का शास्त्रीय नृत्य है सतरिया। ये फेमस लोग हैं, ये मतलब ये फेमस डांस है ये सब।
पानीपत की दूसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी? पानीपत की दूसरी लड़ाई लड़ी गई थी पंद्रह सौ छप्पन में अकबर और हेमू के बीच, और इसमें जो है अकबर की जीत हुई थी। पानीपत की पहली लड़ाई की बात करें तो पानीपत की पहली लड़ाई लड़ी गई थी पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसमें बाबर विजय रहा था। और पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ी गई थी सत्रह सौ इकसठ में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच, जिसमें अहमद शाह अब्दाली इसमें विजय रहा था। और सत्रह सौ सत्तावन में कौन सा युद्ध हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ था, प्लासी का। रैबीज के टीके की खोज किसने की थी? रैबीज के टीके की खोज किया था लुईस पास्चर ने, लुईस पास्चर। बाकी ऑप्शन के देखें तो ग्रेगोर मेंडल ने क्या खोजा था, मतलब ये क्या थे? ये मॉडर्न ऑफ जेनेटिक्स थे, यानी जेनेटिक्स के फादर कहा जाता है इन्हें, ग्रेगोर मेंडल को। और ब्लेस पास्कल, इन्होंने कैलकुलेटर का आविष्कार किया था। और अल्फ्रेड नोबेल, इन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था। खजुराहो का मंदिर कहाँ स्थित है? खजुराहो के मंदिर स्थित है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। निम्नलिखित में से किस नदी को पीली नदी कहा जाता है? पीली नदी के नाम से जाना जाता है होंगहो नदी को, जो ये चाइना में है और इसे चाइना का शोक भी कहा जाता है। अच्छा, एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? एशिया की सबसे लंबी नदी है यांगसे नदी, ये भी चाइना में बहती है। और भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा नदी, इसकी लंबाई है पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर। और विश्व की सबसे लंबी नदी की बात करें तो वो है नील नदी, जो अफ्रीका महाद्वीप में बहती है। और विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी है अमेजन, जो साउथ अमेरिका महाद्वीप में बहती है। पहला एशियाई खेल का आयोजन कहाँ किया गया था? पहला एशियाई खेल का आयोजन किया गया था दिल्ली में उन्नीस सौ इक्यावन में। और दिल्ली इसके अलावा भी किया है कब? उन्नीस सौ बयासी में, यानी अब तक दिल्ली दो बार इसका आयोजन कर चुका है, उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ बयासी में। और दो हज़ार अठारह में एशियन गेम्स खेला गया था इंडोनेशिया में, जो कि पहली बार एशियन गेम्स दो जगह पे खेला गया था इंडोनेशिया के, मतलब इंडोनेशिया देश में दो जगह, पालेमबाग और जकार्ता, यानी ये पहली बार दो जगह हुआ था इंडोनेशिया गेम, पालेमबाग और जकार्ता में। और दो हज़ार बाईस का जो खेला जाएगा वो चाइना के हांगझाऊ शहर में खेला जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है हर साल आठ मार्च को। आठ मार्च को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। बाकी ऑप्शन की बात करें तो बीस मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड हैप्पीनेस डे, और एक और दिवस होता है वर्ल्ड स्पैरो डे, यानी इस दिन दो दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड हैप्पीनेस डे और वर्ल्ड स्पैरो डे। और पच्चीस जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस, और चौदह सितंबर को राष्ट्रीय hindi दिवस। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किया था सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में। अच्छा, सुभाष चंद्र बोस के नाम से कौन सा द्वीप का नाम रखा गया है? सुभाष चंद्र बोस के नाम पर रखा गया रॉस द्वीप का नाम बोस द्वीप कर दिया गया है। ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में है।
सो गाइस, ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बस आप लोग चैनल पे बने रहिए और इस वीडियो का अगर पीडीएफ चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप टेलीग्राम में जा करके इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much.